हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 17.4 का Beta 2 जो है ये एप्पल रिलीज कर दिया है। काफी सारे नए फीचर्स है इसके अंदर। iOS 17.4 जो है नेक्स्ट मंथ हमको देखने मिलने वाला है, उसके पहले एक नया अपडेट शायद देखने मिल जाए। तो वो कौन सा अपडेट रहने वाला है, क्या रहने वाला है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। iOS 17.4 का जो update size है वो तकरीबन 900 MB के आसपास है, 940 MB का है। किसी को 1 GB का भी आ सकता है अगर वो Beta 1 से Beta 2 पे जा रहा है। तो अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद जो नया बिल्ड नंबर आपको देखने मिलेगा उसके एंड में आपको ई देखने मिलेगा, मतलब अभी भी जो फाइनल स्टेबल वर्जन है वो काफी दूर है और एंड एंड में जाके फिर वो ए हो जाता है, ए के बाद जो है लास्ट का लेटर हट जाता है और फिर आरसी वर्जन रिलीज कैंडिडेट वर्जन देखने मिलता है और उसके बाद फाइनल स्टेबल वर्जन आपको देखने मिलता है। इस वाले अपडेट के अंदर नया मोडेम फर्मवेयर भी आपको देखने मिलेगा 2.51.01। तो अपडेट के अंदर जो है network रिलेटेड कुछ इश्यूज है आपके, तो एप्पल ने यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश किया होगा, वो आगे हम चेकआउट करेंगे। अब इस वाले अपडेट में फटाफट देख लेते हैं क्या कुछ नया आया है। तो पहली चीज जो नई आई है वो आई है यहाँ पे विजेट्स के अंदर। विजेट्स में जाते हैं, एडिट पे टैप करते हैं, प्लस पे जाते हैं नया विजेट के लिए। तो यहाँ पे सिटी डिजिटल नाम की एक क्लॉक आई है, जिसमें सिटी का नाम और टाइमिंग वगैरह आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। विजेट को आप ऐड कर सकते हो और यहाँ पे और भी विजेट्स है सिटी से रिलेटेड, जैसे सिटी 1, सिटी 2, सिटी 3 और वर्ल्ड क्लॉक वगैरह। तो यहाँ पे सिटी डिजिटल अगर आप यहाँ पे ऐड करेंगे इस क्लॉक को तो यहाँ पे आपके सिटी का आपको टाइम जो है वो देखने मिल जाएगा विजेट के अंदर। अभी एप्पल एक नई चीज लेके आ रहा है सभी एप्लीकेशन के अंदर, जैसे बुक्स एप्लीकेशन यहाँ पे मैंने ओपन किया तो यहाँ पे होम करके लिखा रहा है, पहले यहाँ पे होम नहीं लिखा आता था। तो सब ऐप्स के अंदर एप्पल सेम चीज जो है आपको दिखाना चाह रहा है ताकि इजी रहे अक्रॉस iOS आपको नेविगेट करना और अंडरस्टैंड करना। यहाँ पे देख सकते हैं एप्पल टीवी मैंने ओपन किया तो एक नया स्प्लैश स्क्रीन भी मुझे देखने मिला है जहाँ पे क्या कुछ नया है इसके अंदर वो दिखा रहा है। फिर कंटेंट पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे देखेंगे आप इसके इस साइड पे जो है आपको होम टैब देखने मिलता है। म्यूजिक के अंदर भी हम चले जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको होम टैब देखने मिलता है। पहले कुछ और होता था, यहाँ पे हर ऐप के अंदर अलग अलग होता था, लेकिन अभी एप्पल के जो खुद के ऐप्स है उनमें सब में आपको यहाँ पे होम टैब देखने मिलेगा। और ये चीज मैं आपको पॉडकास्ट के अंदर भी दिखा देता हूँ। अगेन यहाँ पे आपको होम देखने मिल रहा है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप चले जाएंगे यहाँ पे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में और फिर जाते हैं आप एनालिटिक्स एंड इंप्रूवमेंट्स में, तो यहाँ पे आपको एक नया टैब देखने मिलता है या नया मेन्यू ऑप्शन देखने मिलता है जिसका नाम है इंप्रूव वॉलेट कनेक्शंस, जहाँ पे लिंक्ड जो वॉलेट्स रहेंगे उसको एप्पल इंप्रूव करेगा और आप इसका एनालिटिक्स डेटा जो है एप्पल के साथ शेयर कर सकते हो। तो आपको शेयर करना है तो कर सकते हैं। जैसे हैंड वॉशिंग है तो हाथ धो रहे हैं आप, जो लिमिटेड मोशन और ऑडियो डेटा है वो अगर आप प्रोवाइड करना चाहते हैं एप्पल को तो वो दे सकते हैं, जिससे हैंड वॉशिंग इंप्रूव होगी। सिमिलरली वॉलेट कनेक्शंस भी जो है आप इंप्रूव करने में हेल्प कर सकते हैं एप्पल की। मैं फिलहाल इसको ऑफ ही रखूंगा। सेटिंग जनरल अबाउट के अंदर सर्टिफिकेट ट्रस्ट सेटिंग्स के नीचे जो है आइडेंटिफाइबल रीजन करके एक चीज आई थी, अब यहाँ पे वो चीज एप्पल ने हटा दिया है। वो वहां पे जीपीएस के कोऑर्डिनेट जो होते हैं आपके, उसकी मदद से रीजन आइडेंटिफाई करता था, बहुत लोग रीजन चेंज करते हैं, तो वहां पे वो चीज आई है अभी, लेकिन यहाँ पे हटा दिया एप्पल ने इस वाले अपडेट के अंदर। तो शायद साइड लोडिंग आप मे भी कर पाएंगे यूरोप के बाहर भी, बस रीजन चेंज करना होगा आपको। जब फाइनल वर्जन आएगा तब हमको समझ में आएगा इसका। आपके एयरपॉड्स अगर आप iPhone के साथ साथ एंड्रॉइड के साथ भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैं अपने यहाँ पे S24 ultra पे भी इनको इस्तेमाल करता हूँ और अपने iPhone के ऊपर भी, तो यहाँ पे अगर आप किसी और फोन के साथ पेयर करके इसको रखते हो, कोई एंड्रॉइड फोन के साथ खास तौर पे, तो यहाँ पे आपको ऊपर एक नोटिफिकेशन आएगा जहाँ पे वो बताएगा आपको कि एयरपॉड जो है दूसरे फोन के साथ या दूसरे डिवाइस के साथ भी कनेक्टेड है। फीडो सर्टिफाइड कीज का इस्तेमाल अगर आप करते हो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए अपने आईक्लाउड अकाउंट में लॉगिन करने के लिए, तो अब आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं विंडोज के अंदर भी, या विंडोज वाला सिस्टम जो होता है उसके थ्रू भी आप जो है लॉगिन करने के लिए अपने आईक्लाउड अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन में इन कीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अपडेट कुछ टाइम पहले आया था, आप जानते ही है, मैंने बनाया था उससे रिलेटेड वीडियो। तो ये चीज जो है काफी सही है, मतलब विंडोज सिस्टम पे भी आप अगर लॉगिन करना है तो कर पाएंगे। अब फीडबैक ऐप जो है चेकआउट कर लेते हैं, release notes देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ नोन इश्यूज थे जिनका वर्क अराउंड एप्पल ने यहाँ पे दिया है और काफी सारे इश्यूज जो है वो रिजॉल्व कर दिया एप्पल ने। ऐप स्टोर से रिलेटेड कुछ इश्यूज थे और यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट कैप्चर व्यू से रिलेटेड इशू था, फिर फोटो ग्रामेट्री सेशन से रिलेटेड इशू था, फिर मेमोरी लीक इशू था। तो ये सारी चीजें यहाँ पे एप्पल ने रिजॉल्व किया। और एक चीज यहाँ पे एप्पल ने ये रिजॉल्व किया है कि नोटिफिकेशन बग जो है ये यहाँ से एप्पल ने सॉल्व कर दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप प्रॉपरली नोटिफिकेशन अब आ रहे हैं, बाउंस नहीं कर रहे हैं, सारी चीजें जो है इस वाले अपडेट के अंदर प्रॉपरली काम कर रही है। तो आप भी चेक कर सकते हैं अगर आपने अपडेट इंस्टॉल किया है तो। अब network और Battery की बात करते हैं दोस्तों, तो अभी फिलहाल network सारा कुछ जो है सही से काम कर रहा है, नया modem फर्मवेयर भी अच्छे से काम कर रहा है, कोई इशू मुझे यहाँ पे फेस करने को नहीं मिला। रही बात Battery की, तो यहाँ पे battery life तो मैं बता नहीं सकता क्योंकि अपना ही प्राइमरी डिवाइस नहीं है, 14 प्रो मैक्स है, 15 प्रो मैक्स मैं यूज करता हूँ स्टेबल वर्जन के ऊपर। लेकिन यहाँ पे बैटरी हेल्थ बता सकता हूँ जो कि 92% पे है, जो कि iOS 17 के फर्स्ट बेटा के टाइम पे उतरी थी और तब से अब तक उतनी ही है। तो यहाँ पे ये भी सही है कि बैटरी हेल्थ को कोई डैमेज नहीं कर रहा, ओवर हीटिंग नहीं हो रहा और बैटरी रिलेटेड कोई इशू जो है यहाँ पे मुझे देखने नहीं मिल रहा। ओवरऑल iOS 17 में फिलहाल बैटरी लाइफ अच्छी ही दे रहे हैं सारे फोन। ओवरऑल जनरल performance अच्छा है इस वाले अपडेट के अंदर मेरे 14 प्रो मैक्स के ऊपर। बेंचमार्क्स भी चेक कर लेते हैं ताकि हमको पता चल जाए कि कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई। तो पिछला स्कोर देख सकते हैं 26296868 था और आज है 26406964 है सीपीयू के मामले में, तो यहाँ पे सब सही है। जीपीयू का स्कोर भी देख लेते हैं, तो पिछला स्कोर था 23,117 और अब का है 22,832। 22 से 23,000 की जो रेंज है 22,900 के आसपास से लेकर 23,000 की रेंज जो है ये एक ऑप्टिमम रेंज है और इसके बीच में ही ये जो है चलते रहता है। फिलहाल ऑन द लोअर साइड में बोलूंगा इसको, लेकिन इतना भी कम नहीं है कि कुछ फिक्र करने वाली बात हो। फटाफट से मैं आपको बताता हूँ कि iOS 17.4 इसका जो अगला बेटा है वो आपको कब देखने मिल सकता है। बीटा 3 जो है वो नेक्स्ट वीक आपको ट्यूसडे को देखने मिल सकता है और उसके बाद जो है आपको इसका फाइनल स्टेबल वर्जन जो iOS 17.4 का है वो मार्च में देखने मिल सकता है, फर्स्ट वीक में थोड़ा बहुत डिले भी हो सकता है। रही बात इस वीक के अंदर या नेक्स्ट वीक के अंदर आपको iOS 17.3.1 का पब्लिक स्टेबल वर्जन रिलीज होता नजर आएगा। तो अगर अपडेट आता है तो मैं फटाफट से आपको वीडियो बना के देने की कोशिश करूंगा। क्या आपको iOS 17.4 beta 2 के ऊपर अपडेट करना चाहिए? तो इसमें हाँ भी और ना भी दोनों आंसर मैं दूंगा। क्यों दूंगा? क्योंकि अगर आप Beta 1 पे हो तो Beta 2 पे अपडेट करना चाहिए, अगर आप बेटा पे नहीं हो, स्टेबल पे हो, तो बिल्कुल भी कोई जरूरत नहीं है iOS 17.4 पे अपडेट करने की। तो फिलहाल इंडिया के अंदर साइड लोडिंग भी ऐप्स की अवेलेबल नहीं है। तो ये थी कहानी दोस्तों iOS 17.4 beta 2 की। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.